नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों को बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel the Manoj में। और आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत बड़ी जो अपडेट आई है वो बैंक से रिलेटेड है। लॉकडाउन में SBI ग्राहकों को बड़ी राहत, 3 महीने तक नहीं देनी होगी लोन की EMI। दोस्तों, अगर आपने लोन लिया था भारतीय STATE BANK में तो आपके लिए एक बड़ी राहत है। EMI जो भी किस्त आपको लग रहे थे पर मंथ, वो अब 3 मंथ के लिए आपको नहीं लगेंगे। वो कौन-कौन से लोन है जिसमें आपको नहीं लगेंगे और कौन-कौन से लोन है जिसमें EMI आपको पे करना पड़ेगा। तो आपको ये इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आपको इस video में बने रहना है और इस video को लास्ट तक देखना है। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए दोस्तों, चल, चलते हैं और देखते हैं ये पूरा डिटेल्स है क्या, ये पूरा मांजरा और STATE BANK किन किन ग्राहकों को और कौन कौन से लोन में ये राहत दी है 3 महीने के लिए और कौन कौन से लोन में ये राहत नहीं है, आपको EMI पे करना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं ये पूरा मांजरा है क्या। आरबीआई ने ग्राहकों को राहत की दी थी सलाह, ठीक है, राहत की सलाह तो पहले दे चुका था आरबीआई ने, और इसके बाद जो आज दिए हैं, जो आज का जो बयान है, जो आज का जो अपडेट दिया है आरबीआई ने, वो बहुत बड़ी अपडेट है और आप इस video में बने रहिए और इस video को कर दीजिए लाइक। चलिए दोस्तों अब चलते हैं। EMI पर राहत देने वाला SBI पहला बैंक। EMI पर राहत देने वाला SBI पहला बैंक, पहला बैंक है जो EMI जो भी किस्त आपको भुगतान करना, करना था वो आपको भुगतान नहीं करना पड़ेगा। वो पहला बैंक जो है, जो उसने राहत दिया है वो 3 मंथ के लिए, वो पहला बैंक है SBI, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे। और अगर आप पर SBI का कोई रिटेल लोन चल रहा है तो आपके लिए थोड़ी राहत की खबर है। दरअसल अगले 3 महीने तक आपको लोन की EMI नहीं देनी पड़ेगी। ये जानकारी SBI के चेयरमैन राजीव कुमार ने दी है। दोस्तों, जो भी, जो आरबीआई का चेयरमैन राजीव कुमार है, उसने ने ये बताया है कि इस लोन में आपको जो भी EMI पे करना था वो 3 मंथ के लिए अभी नहीं पे करना है। SBI के चेयरमैन राजीव कुमार ने कहा कि कर्जदारों के EMI की 3 किस्त को ऑटोमेटिकली टाल दिया गया है। इसके लिए ग्राहक को बैंक में अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। वहीं आरबीआई के क्रेडिट कार्ड पेमेंट पर फिलहाल कोई राहत नहीं है।
आरबीआई चेयरमैन ने इसके साथ ही स्पष्ट किया कि तीन महीने तक EMI पेमेंट नहीं देने की स्थिति में ग्राहकों के क्रेडिट स्कोर पर कोई असर नहीं पड़ेगा। बात बता दें कि शुक्रवार सुबह आरबीआई ने बैंकों से लोन की EMI दे रहे लोगों को तीन महीने तक के राहत की सलाह दी थी। आरबीआई ने ये सलाह लॉकडाउन की वजह से दी है। हालाँकि आरबीआई ने इससे अनिवार्य नहीं किया है। इसके बाद SBI पहला बैंक है जिसने ग्राहकों को राहत दी है। अब अन्य सरकारी बैंक और निजी बैंकों का भी ग्राहकों के लिए लोन की EMI को तीन महीने तक बढ़ाने का दबाव बढ़ गया है। तीन महीने बाद EMI का बहुत ज़्यादा बोझ बढ़ेगा। नहीं, ऐसा नहीं होगा। हाँ, ये जरूरी जरूर संभव है कि बैंक आपकी मासिक किस्त को बढ़ा दे। इसके अलावा आपको टेन्योर के कुछ महीने बढ़ाने या वन टाइम सेटलमेंट का विकल्प भी मिल सकता है। वन टाइम सेटलमेंट के लिए छः से नौ महीने का समय मिल सकता है। किस तरह के लोन पर तीन महीने की राहत मिलेगी? दोस्तों, हमने आपको बताए थे कि किस तरह के लोन पर आपको तीन महीनों के लिए जो राहत दिए जा रहे हैं वो राहत मिलने वाले हैं और कौन से लोन पे आपको राहत नहीं मिलने वाले हैं, ये अगला न्यूज हम आपको बताने वाले हैं। आरबीआई के बयान पर गौर करें तो home loan, personal loan, education loan, car loan के अलावा अन्य तरह के रिटेल या कंज्यूमर लोन शामिल है। हालाँकि बिजनेस लोन को लेकर स्थिति स्पष्ट नहीं हुई है। अगर आपका बिजनेस लोन है तो यह भी ये स्पष्ट नहीं हुआ है। और उसके अलावे जो भी हमने बताए दो तीन चार तरह के लोन अगर आपने SBI में ले रखे हैं और EMI अभी पे नहीं करना होगा तीन महीनों के लिए, ये टाल दिया गया है। और कौन-कौन से जो लोन है जिसमें आपको तीन मंथ के लिए EMI पे अभी नहीं करना पड़ेगा, एक बार और आप सुन लीजिए। Home loan, personal loan, education loan और कार लोन के अलावा अन्य तरह के रिटेल या कंज्यूमर लोन शामिल हैं। जितने भी इस तरह के लोन हैं उसमें आपको तीन मंथ जो भी EMI आपका पड़ रहा था, जो भी किस्त आपका पड़ रहा था वो जमा करना नहीं पड़ेगा और तीन मंथ के बाद ये आपको फिर से EMI पे करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये बहुत बड़ी राहत है जो कि कोरोना वायरस के चलते पूरा देश जो अभी पूरा गड़बड़ हो चुका है और उससे आपको तीन मंथ के लिए EMI पे से आपको निजात मिलने वाले हैं। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा और ये इन्फॉर्मेशन कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताइए। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक तो बनता है यार। चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो लेकर के, तब तक के लिए बाय।